अपने स्वास्थ्य और हेल्थ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में प्रेस करें बेल आइकन, वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, मैं रवि वर्मा और आज मैं बात करूंगा skin lite cream के बारे में। Skin lite cream के सारे कॉम्बिनेशनों के बारे में भी मैं इस वीडियो में आपको जानकारी दूंगा। Skin lite cream के बहुत सारे ब्रांड हैं और वो सारे ब्रांड काफ़ी पॉपुलर्स हैं, चाहे वो मेला केयर हो, स्किन शाइन हो, नो स्कार्स हो, सारे पॉपुलर्स ब्रांड हैं जिसके कारण लोग खुद परचेज करते हैं और खुद ही अपने चेहरे पर इसका इस्तेमाल करते हैं बिना ये जाने हुए कि इसका क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। अगर आप ये सोच रहे हैं, इसका इस्तेमाल करने की आप सोच रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट होगा। अगर आप इसे पहली बार इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसका इस्तेमाल किस तरह से करना चाहिए ताकि इसका साइड इफ़ेक्ट आपके चेहरे पर ना हो, इसके बारे में भी मैं इस वीडियो में जानकारी दूंगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे नए व्यूवर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पहले जान लेते हैं skin lite cream है क्या। Skin lite cream mostly एक त्वचा का क्रीम है, यानी इसे स्किन पे ही इस्तेमाल किया जाता है। इसमें मोस्टली तीन कॉम्बिनेशन मिला हुआ होता है। पहला हाइड्रोक्विनोन। हाइड्रोक्विनोन मोस्टली आपके स्किन को ब्लीच करता है। स्किन को ब्लीच करने के कारण उसमें जो मेलानिन पिगमेंट है वो कम हो जाता है। मेलानिन पिगमेंट के कारण ही हमारे त्वचा वेरी करती है, यानी आप में मेलानिन पिगमेंट कम है तो आप गोरे होंगे, अगर मेलानिन पिगमेंट आप में थोड़ा ज़्यादा है तो आप मेरे जैसे दिखेंगे, या फिर मेलानिन पिगमेंट आप में काफ़ी ज़्यादा है तो फिर तो आपको साउथ अफ्रीका ही जाना पड़ेगा उसे देखने के लिए। खैर, इसमें जो दूसरा है वो है ट्रेटिनोइन। ट्रेटिनोइन का काम आपके मुहासों पे होता है। ट्रेटिनोइन आपके मुहासे को इंक्रीज, बढ़ने से रोकता है। इसमें जो थर्ड है वो है मोमेटाजोन फ्यूरेट। मोमेटाजोन फ्यूरेट एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड ग्रुप का मेडिसिन है जो इन्फ्लामेशन पे काम करता है। अगर आपके चेहरे में कहीं पे भी सूजन है तो मोमेटाजोन फ्यूरेट उसे ठीक करेगा। तो आप जान लेते हैं इस क्रीम के इस्तेमाल के बारे में, आखिर कौन कौन से बीमारियों में डॉक्टरों के द्वारा इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। तो पहला है हाइपर पिगमेंटेशन। हाइपर पिगमेंटेशन में इस क्रीम का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा देखा गया है। अगर आपके चेहरे पे कहीं पे भी ब्लैक स्पॉट यानी काले धब्बे निकल रहे हैं, वो चेहरे में निकल रहे हैं या तो फिर गर्दन में कहीं पे भी निकल रहे हो, तो इस क्रीम का इस्तेमाल किया जा सकता है। मुहासों में भी इस क्रीम का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन मुहासों में इस क्रीम का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा नहीं देखा गया है, बहुत बेहतर रिजल्ट इसका नहीं देखा गया है मुहासों में। झुर्रियों में भी इस क्रीम का इस्तेमाल किया जाता है। अगर ये ज़्यादा हो रहा है और झुर्रियाँ निकल रही हैं आपके चेहरे पे तो इस क्रीम का इस्तेमाल आप कर सकते हैं।
वाइट पैचेज में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपके चेहरे पे उजले भूरे रंग के कलर निकल रहे हैं, स्पॉट निकल रहे हैं, तो वहाँ पे भी आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मोस्ट इम्पॉर्टेंट है इसका साइड इफ़ेक्ट। अगर आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं और किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट हुआ तो वो बहुत ही गंभीर होते हैं। इसका जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट साइड इफ़ेक्ट है वो है स्किन थिनिंग। चेहरे का जो चमड़ा है वो बहुत ही पतला कर देता है। स्किन थिनिंग इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट माना जाता है। स्किन का जलन यानी त्वचा का जलन भी इसका बहुत ही ज़्यादा होता है। अगर आप इस क्रीम का इस्तेमाल करते हैं तो त्वचा में आपको जलन होगा। इसमें मुहासे की संख्या बढ़ने के भी खतरा बढ़ा रहता है, बना हुआ रहता है। अगर आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस काम के लिए आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर रहे हैं, हो सकता है उसका उल्टा प्रभाव आप पर दिखे, यानी हाइपर पिगमेंटेशन भी बढ़ सकता है इससे, अगर साइड इफ़ेक्ट किसी भी तरह का हुआ तो। अगर साइड इफ़ेक्ट हुआ तो मुहासे की संख्या भी आप में ज़्यादा बढ़ सकती है, आप और ज़्यादा काले हो सकते हैं। इसमें आंखों में जलन भी देखा गया, अगर आप इस क्रीम का इस्तेमाल करते हैं तो आंखों में जलन होता है। इसके और भी काफ़ी साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं, जैसे चेहरे का चमड़ा निकलना, चेहरे का जो त्वचा का जो चमड़ा है वो हल्के हल्के निकलना शुरू हो जाता है अगर साइड इफ़ेक्ट दिखता है तो। चेहरे पे लाल रंग के चकत्ते निकलना शुरू हो जाता है, चेहरे पे हाइपर पिगमेंटेशन बढ़ जाती है, यानी काले रंग के धब्बे निकलना शुरू हो जाते हैं। अगर किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट हुआ तो ये सारे साइड इफ़ेक्ट आप में दिख सकते हैं। आप जानते हैं इस क्रीम का इस्तेमाल किस तरह से करना चाहिए ताकि आपके चेहरे पर इसका साइड इफ़ेक्ट ना दिखे। इसका इस्तेमाल मोस्टली नाइट में ही करना चाहिए, यानी ये एक नाइट क्रीम है, रात में ही इस क्रीम का इस्तेमाल करें तो बेहतर होगा, क्योंकि सनलाइट से इसका बहुत ही ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखा गया है इसमें। दूसरा, आप अपने चेहरे को अच्छी तरह से धो लें। अगर आप अपने चेहरे को अच्छी तरीके से धो लिए तो आप इसे तौलिए से अच्छी तरह से सुखा लें, तभी इस क्रीम का इस्तेमाल करें। तीसरा, इस क्रीम का इस्तेमाल रेगुलर बेसिस पे कभी ना करें। अगर आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर रहे हैं तो रेगुलर 5 दिन के लिए करें, उसके बाद बीच में गैप रखें, उसके बाद फिर से 5 दिनों के लिए करें। अगर आप इस क्रीम का पहली बार इस्तेमाल कर रहे हैं तो पहले आप अपने सॉफ्ट स्किन पे इस क्रीम को लगा कर देख लें कि आपको इस क्रीम से किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट है या नहीं है। या तो फिर अपने हाथों में लगा लें या तो फिर कान के पीछे वाले सॉफ्ट स्किन पे लगाकर सो जाएं। अगर आपको किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट होगा तो वहाँ पे खुजली या तो फिर रेडनेस या तो फिर ब्लैकनेस, वहाँ पे ब्लैक स्पॉट निकल आएंगे। अगर इस तरह का कोई भी साइड इफ़ेक्ट आप में दिखे तो आप इस क्रीम का इस्तेमाल कभी ना करें।
इस क्रीम का इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि इस क्रीम का साइड इफ़ेक्ट बहुत ही ज़्यादा होता है। अगर किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट हुआ आपके चेहरे पे तो आपका चेहरा बिल्कुल भी ख़राब हो जाएगा। इसलिए इस क्रीम के इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेना काफ़ी ज़रूरी होती है। अगर आप इस क्रीम का इस्तेमाल पहली बार कर रहे हैं तो इस क्रीम का इस्तेमाल आप अपने चेहरे में बहुत ही हल्के मात्रा में करें। मैं तो सलाह दूंगा कि इस क्रीम का इस्तेमाल आप रेगुलर बेसिस पर कभी ना करें, कुछ गैप रखें, 2 से 3 दिनों का गैप ज़रूर रखें इस क्रीम को इस्तेमाल करने के लिए। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, वीडियो को शेयर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन दूसरे लोगों तक पहुँच सके। और अगर आप मेरे नए व्यूवर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।